Hello and I welcome you all मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं पर्सनली ये मान के चलता हूं कि भारत में सभी को ये मालूम पड़ चुका है कि Israel और Iran के बीच में रिलेशन बेहद खराब है, लेकिन ये कह पाना मुश्किल है कि अभी भी कितने लोग हमारे बीच में हैं जिनको ये पता है कि आखिर में Israel और Iran के बीच में रिलेशन खराब क्यों है। इस वीडियो में हम कुछ स्पेसिफिक इवेंट्स के ऊपर बात करेंगे जिससे हमें ये समझ में आए कि आखिर में Israel और Iran के बीच में रिलेशन खराब क्यों है। उसके बाद हम अरब नेशंस और Middle East में क्या बेसिक डिफरेंस है वो भी हम समझेंगे, ताकि हमें Israel और Iran के बीच में जो खराब रिलेशन है वो ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आए। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। एक जो बात हमारे दिमाग में आ सकता है कि आखिर में अरब का मतलब क्या होता है या अरबिक लोग किनको बोलते हैं, तो अरबिक लोग वैसे लोगों को बोलते हैं जिनका कल्चर में कुछ कॉमन पॉइंट्स हो, जिनका फर्स्ट लैंग्वेज अरबिक हो, और सबसे बड़ी बात कि अरब कोई रेस नहीं है। रेस का मतलब क्या हुआ कि जैसे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के आसपास नाजी जर्मनी काफी ऑब्सेस्ड थे आर्यन रेस से, तो इसका मतलब ये होता है कि वैसे लोग जो आर्यन रेस से हैं उनका एक स्पेसिफिक फिजिकल अपीयरेंस होगा, उनका एक स्पेसिफिक बॉडी का कलर होगा, उनका एक स्पेसिफिक कुछ ऐसे फिजिकल अपीयरेंस होंगे जो और सब लोगों से नहीं मिलते होंगे। लेकिन अगर हम वही बात करें अरबिक पीपल का, तो इनका ऐसा कोई भी फिजिकल अपीयरेंस पे इनका फोकस नहीं है। इनका हम कह सकते हैं कि प्राइमरीली तीन चीजों के ऊपर फोकस रहता है। एक तो इनका कॉमन कल्चर, दूसरा इनका पहला लैंग्वेज अरबिक होना चाहिए, और तीसरा कहीं ना कहीं इनका जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है वो सेम होना चाहिए। और उसके बाद अरबिक लोग क्रिश्चियन भी हो सकते हैं, ज्यूइश भी हो सकते हैं, मुस्लिम भी हो सकते हैं। उसके बाद Middle East में कुछ ऐसे देश हैं जो अरब वर्ल्ड का हिस्सा है और कुछ ऐसे देश हैं जो अरब वर्ल्ड का हिस्सा नहीं है। ऐसा माना जाता है कि आज के डेट में 22 ऐसे कंट्रीज हैं जो अरब वर्ल्ड का हिस्सा है, जिसमें दो देश अरब वर्ल्ड का हिस्सा नहीं है, Iran और टर्की। हालांकि Iran और टर्की दोनों का जो प्राइम रिलीजन है वो मुस्लिम है, और उसके बाद अरब वर्ल्ड का हिस्सा Israel भी नहीं है। तो आखिर में दिमाग में ये आ सकता है कि आखिर में फिर ये Middle East है क्या। तो अगर हम Middle East की बात करें तो आज के डेट में Middle East में टोटल 18 कंट्रीज है, जिसमें बहरीन है, साइप्रस है, इजिप्ट है, Iran है, टर्की है, कतर है, ये सब कुछ नाम है। तो कहने का ये मतलब है कि अगर कोई भी देश Middle East में है तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो अरबिक नेशन का हिस्सा है। जैसे कि अगर हम बात करें तो Israel हो गया, टर्की हो गया या Iran हो गया, ये लोग अरबिक वर्ल्ड का हिस्सा नहीं है क्योंकि इनका कल्चर सेम नहीं है, इनका हिस्ट्री सेम नहीं है और उसके ऊपर इनका फर्स्ट लैंग्वेज अरबिक नहीं है। Iran में फारसी बोली जाती है, तो वहां का जो लिंग्विस्टिक है वो एंटायरली डिफरेंट है अरबिक नेशन के डेफिनेशन के हिसाब से। इसके पहले कि हम ये जानें कि आखिर में Israel और Iran के बीच में संबंध इतने बुरे क्यों हैं, कुछ बात हमें जानना बेहद जरूरी है। वो ये है कि अब तक ऐसा माना जाता है कि सिर्फ नौ देशों के पास ही न्यूक्लियर वेपन है, जिसमें कि यूएसए है, रशिया है, चाइना है, फ्रांस है, यूके है, इंडिया है, पाकिस्तान है, Israel है और नॉर्थ कोरिया है। इसमें से सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान ही वैसा मुस्लिम कंट्री है जिसके पास न्यूक्लियर वेपन है। और इसमें हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट जो देश है वो एक दूसरे के अगेंस्ट खड़े हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल भारत और पाकिस्तान के बीच में जो रिलेशन है वो बेहद खराब है। यूएसए, रशिया और चाइना के तीनों देशों के आपस में संबंध कैसे हैं वो हम सभी को पता है। नॉर्थ कोरिया और यूएस के बीच में रिलेशन कितने खराब है वो हम सभी को पता है। तो कहने का मतलब है कि अगर Middle East में क्राइसिस समय रहते हुए कम नहीं होता है तो कहीं ना कहीं ये जो रीजनल कॉन्फ्लिक्ट है ये ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट में बदल जाएगा। और उसके बाद एक जो सबसे बड़ी बात यहाँ पे नोटिस करने वाली है वो ये है कि Israel के पास भी न्यूक्लियर वेपन है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ ये चाहता है कि Iran न्यूक्लियर डेवलपमेंट ना करे। क्यों? तो यूएस, कुछ वेस्टर्न कंट्रीज, साथ में Israel, इनका ये मानना है कि अगर Iran के पास न्यूक्लियर वेपन आ जाता है तो उससे रीजनल कॉन्फ्लिक्ट बढ़ेगा और वो रीजनल कॉन्फ्लिक्ट एक ग्लोबल थ्रेट में बदल जाएगा। ध्यान रखिएगा, ऐसा मानना है। geopolitics में हर देश अपने अपने विचार को ही आगे प्रमोट करता है। जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड करने के पहले आर्टिकल्स पढ़ रहा था तो लगभग मैं पाँच से छह मैंने आर्टिकल्स को पढ़े हैं और मैं ये बात दावे के साथ कह सकता हूँ कि ऑलमोस्ट जो 90% जो कंटेंट था वो सभी आर्टिकल्स में सेम था। एज अ रिजल्ट मैंने ये फैसला किया कि मैं द इंडियन एक्सप्रेस का जो आर्टिकल है उसको अपने पॉइंट ऑफ डिस्कशन में इंक्लूड करूंगा। तो साल 1948 में कंट्री Israel को बनाया जाता है पैलेस्टीन के जमीन पे। तो उस वक्त भी जो पैलेस्टीन के लोकल लोग थे वो काफी इस चीज के विरोध करते हैं और उसके अलावा भी आसपास के जो देश है जैसे कि जॉर्डन हो गया, Syria हो गया, यहाँ के भी लोग अपोज करते हैं। लेकिन उस वक्त Iran खामोश बैठा हुआ था और उसके बाद टर्की भी खामोश बैठा हुआ था। जब Israel एज एन कंट्री का फॉर्मेशन होता है तो यूएस सबसे पहला देश था जो Israel को एज एन कंट्री का रिकॉग्निशन देता है। और Iran को जो उस वक्त संभाल रहे थे, यानी कि जिनकी सरकार थी, उनके बारे में ये कहा जाता है कि वो यूएसए और यूके के काफी करीब थे। तो ये भी एक बहुत बड़ा वजह था कि क्यों Iran के जो शाह थे वो Israel के साथ में थे। तो Israel के जो सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर थे डेविड बेंगुरियन, वो या कह ले उनके टीम मिलके एक आइडिया को डेवलप करते हैं जिस आइडिया का नाम दिया गया था पेरीफेरी डॉक्ट्राइन। इसका मतलब क्या होता है? तो जैसा कि मैंने बताया कि अरबिक लोग उन लोगों को बोलते हैं जिनका कि सेम हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रहे और जिनका फर्स्ट लैंग्वेज अरबिक लैंग्वेज रहे। तो डेविड बेंगुरियन ये फैसला करते हैं कि वो वैसे देशों के साथ अपने रिलेशन को मजबूत बनाएंगे जो मुस्लिम देश तो रहे लेकिन वो नॉन अरबिक रहे। तो एज अ रिजल्ट हम कह सकते हैं कि 1948 के बाद Iran और टर्की काफी करीब थे Israel के, लेकिन आज के डेट में Iran और टर्की हम कह सकते हैं कि ये दो देश सबसे बड़े अपोजर हैं Israel के, क्योंकि टर्की किसी टाइम पे ऑटोमन एम्पायर का हिस्सा हुआ करता था। और हम कह सकते हैं कि अगर हम इतिहास पढ़ेंगे तो हमें मालूम पड़ेगा कि Iran का भी काफी रिच कल्चर रहा है। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद टर्की और ईरान बहुत हद तक वेस्ट के साइड थे और क्योंकि जैसे ही Israel देश का फॉर्मेशन होता है वैसे ही यूएस सपोर्ट करता है, तो मोर और लेस हम समझ सकते हैं कि एक ग्रुप क्रिएट किया गया था जिस ग्रुप में नॉन अरेबिक देशों को साथ लेके चलने की कोशिश की गई थी। लेकिन जो सबसे बड़ा चेंज देखने को मिलता है वो मिलता है 1979 में, जब ईरान में इस्लामिक रेवोल्यूशन हुआ था। तब एक बात का ध्यान रखिए कि आप चाहे किसी भी देश में रहते हो, एक स्टैंड होता है वहां के देश का गवर्नमेंट का, यानी कि जो ऑफिशियल स्टैंड होता है, लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अपने सरकार के विचार से वो सहमत नहीं होते हैं। तो भले ईरान की जो सरकार है वो ऑफिशियली सपोर्ट कर रहे थे Israel को या टर्की को, लेकिन उस वक्त भी वहां पे बहुत सारे ऐसे लोग थे जो Israel का फॉर्मेशन को नकार रहे थे और उनके दिल दिमाग में Israel को लेके इतना अच्छे विचार नहीं थे। क्योंकि 1979 में इस्लामिक रेवोल्यूशन होता है और कहीं ना कहीं इस पूरे रेवोल्यूशन को अगर आप बहुत ही डीप तरीके से आपको पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा ये पूरा का पूरा रेवोल्यूशन था पावर को हथियाने का। कहने का मतलब है कि इस रेवोल्यूशन में रिलीजन का इस्तेमाल किया गया था और बढ़ चढ़कर एक आर्टिफिशियल दुनिया बनाने का कोशिश किया गया था। उसके बाद क्या होता है कि जब ईरान में वहां के शाह होते हैं उनका तख्ता पलट हो जाता है, तो उसके बाद से फिर ईरान में एक कल्चर शुरू होता है जिसको कहते हैं सुप्रीम लीडर। तो पहला जो सुप्रीम लीडर बनते हैं ईरान के वो होते हैं अयातुल्ला खुमैनी। और अयातुल्ला खुमैनी 1979 के रेवोल्यूशन के पहले से ही यूएसए और Israel के काफी वो खिलाफ थे। इनफैक्ट उनका तो एक बहुत ही कॉमन स्टेटमेंट भी है जहां पे वो ये कहते हैं Israel के बारे में कि ये लिटिल सेटन है और यूएस के बारे में कहते हैं कि ये ग्रेट सेटन है। और उसके बाद जैसे ही ईरान में 1979 का रेवोल्यूशन होता है तो उसके बाद ईरान अपने आप को जितना भी जो मुस्लिम कंट्री है उसका वो अपने आप को लीडर प्रेजेंट करने का कोशिश करता है। एज ए रिजल्ट अगर हम आज सऊदी अरेबिया में जो हम नियम कानून जो काफी टफ है उसके पीछे का एक जो सबसे बड़ा वजह है वो है ईरान का इस्लामिक रेवोल्यूशन। क्योंकि ईरान को अपने आप को मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर दिखाना था, इसलिए कहीं ना कहीं उनका जो सपोर्ट था वो खुल के पैलेस्टीन के लिए आना शुरू हो गया। तो इसके साथ ही उनका जो विरोध था वो भी खुल के होना शुरू हो गया Israel के साथ में। उसके बाद इजिप्ट के एक बहुत ही कैरिस्मेटिक लीडर हुए जिनका नाम है अब्देल नासिर। इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये अरब वर्ल्ड का लास्ट सबसे बड़े लीडर है जिनका कि ऑलमोस्ट सभी अरबिक कंट्रीज में एक्सेप्टेंस था। अब क्योंकि अब्देल नासिर का जो मेन एजेंडा था वो कहीं ना कहीं अरबिक कंट्रीज को साथ लेके चलना था। इसका मतलब ये होता है कि अगर आप सिर्फ अरबिक कंट्रीज का बात करेंगे तो उसमें कहीं ना कहीं जो ईरान है और टर्की है वो आइसोलेट हो जाता है। लेकिन उसके साथ ही टर्की को और ईरान को ये दिखाना है कि वो लोग सही मायने में मुस्लिम कंट्रीज के लीडर हैं। तो एज अ रिजल्ट हम देख सकते हैं कि आज भी जो टर्की के रिलेशन है सऊदी अरेबिया या यूएई के साथ या इजिप्ट के साथ या इनफैक्ट अगर हम ईरान के रिलेशन को देखेंगे तो ये रिलेशन इतने अच्छे हैं नहीं। आप इससे संबंधित जितना मर्जी आप आर्टिकल पढ़ ले, आपको कहीं पे भी रिलीजन वर्ड पढ़ने को नहीं मिलेगा। अगर आपको कोई सेंस समझ में आएगा तो वो सिर्फ और सिर्फ है पावर और किस तरीके से उस पावर में रिलीजन को डाला जाए और खुद को या खुद के देश को सबसे ऊपर रखा जाए। उसके बाद Israel और अरबिक कंट्रीज के बीच में सिक्स डेज वॉर होता है, जिस वॉर में Israel के आसपास के जो देश जैसे कि Syria हो गया, लेबनान हो गया, इनके बहुत सारे ज़मीन को Israel ने ले लिया। एज ए रिजल्ट क्या होता है कि जिस लोगों का ज़मीन गया था इस वॉर में, वो लोग भी बाय डिफॉल्ट खिलाफ हो जाते हैं Israel के। तो चाहे वो लेबनान हो गया या Syria हो गया, इन सब देशों में Iran ने क्या किया कि वैसे लोगों का ग्रुप को क्रिएट किया जिनका Iran को लेके कोई अच्छा सोच नहीं है। तो अगर हम हिजबुल्लाह की बात करें या तो हम यमन में हाउतीस की बात करें, तो बढ़ चढ़कर Iran Houthis को या हिजबुल्लाह को या और भी अलग अलग स्लीपर सेल से उनको वो सपोर्ट करता है, उनको वो पैसे देता है और एज अ रिजल्ट वो लोग Israel के ऊपर अटैक करते हैं। अगेन यहाँ मेरा कहने का कहीं से ये मतलब नहीं है कि Iran बुरा है या Israel बुरा है या कौन कितने अच्छे हैं या कौन कितने बुरे हैं। एज एन इंडियन हमें फोकस करना चाहिए क्या हो रहा था और उसका जो बेस होना चाहिए वो सिर्फ और सिर्फ फैक्ट और फिगर होना चाहिए, ना कि हम अपने विचार में रिलीजन को इंक्लूड करें। उसके बाद क्या होता है कि समय बदलता है तो Middle East या हम कह लें कि अरबिक नेशन के दो सबसे बड़े जो कंट्रीज हैं, एक तो सऊदी अरेबिया है और दूसरा यूएई है। ये लोग बढ़ चढ़कर वेस्टर्न कंट्रीज के काफी क्लोज आए हैं, जिसका रिजल्ट हम देख सकते हैं कि बीते सैटरडे संडे को जब Iran ने अटैक किया था तो सऊदी अरेबिया, जॉर्डन या यूएई इन सभी ने मिलकर यूएसए और Israel को सपोर्ट किया था। तो अगर आप इन सब आर्टिकल्स को पढ़ेंगे तो एक चीज तो आपको डेफिनेटली मालूम पड़ जाएगा, वो ये है कि भले Middle East में ऑलमोस्ट सारे कंट्रीज मुस्लिम रिलीजन को फॉलो करते हो या अरबिक वर्ल्ड में ऑलमोस्ट जो मेजॉरिटी ऑफ लोग हैं वो मुस्लिम है, लेकिन उनको रिलीजन से मतलब कम है और उनको सेल्फ बेनिफिट से मतलब ज़्यादा है। उनको कहीं ना कहीं ये बताना है कि वो ट्रू लीडर हैं और उनको सभी देशों के ऊपर जाके अपने आप को रखना है। इस आर्टिकल को कंक्लूड करूँ तो एक चीज़ जो समझ में आता है वो ये है कि Israel Iran या Iran सऊदी अरेबिया या Iran टर्की, इन सभी के बीच में सिर्फ और सिर्फ पावर की लड़ाई है और उसके बाद रिलीजन का सिर्फ इस्तेमाल किया जा रहा है खुद के बेनिफिट के लिए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.